दोस्तों, अगर आप भी Stock market में किसी भी कंपनी के शेयर को खरीदकर उसमें अपने पैसे को लंबे समय तक इन्वेस्ट करना चाहते हो तो उस कंपनी के शेयर को खरीदने से पहले आखिर कौन से कौन से चीज़ों को चेक करना पड़ता है। बेसिकली हम आज की इस वीडियो में ना इसी चीज़ को सीखने वाले हैं। तो मोटा मोटी दस ऐसा डिटेल्स है जो दस डिटेल्स को आपको शेयर बाजार में कोई भी कंपनी के शेयर को खरीदने से पहले ये दस डिटेल्स जरूर से जरूर चेक करना चाहिए, नहीं तो आपका पैसा डूब भी सकता है। ठीक है, तो आज का ये वाला वीडियो Fundamental Analysis के ऊपर एक फ्री मास्टर क्लास होने वाला है। तो चलिए करते हैं इस मास्टर क्लास की शुरुआत। दोस्तों, इस वीडियो को हम लोग बिल्कुल बेसिक लेवल से शुरू करेंगे, उसके बाद धीरे-धीरे एडवांस लेवल में जाएंगे, इसीलिए आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। नाउ अगर आपको Stock market में कोई कंपनी के शेयर को लंबे समय के लिए खरीदना है तो उस शेयर को खरीदने से पहले सबसे पहले आपको चेक करना है कि उस कंपनी का बिजनेस में आखिर स्कोप कितना बाकी है। कंपनी का मैनेजमेंट बाद में आएगा, कंपनी का सेल्स बाद में आएगा, कंपनी का फंडामेंटल बाद में आएगा। सबसे पहले देखना है कि भैया जो बिजनेस में मैं पैसा लगा रहा हूँ उस बिजनेस में स्कोप फ्यूचर में कितना बाकी है। नहीं समझे बात? देखो, मान लेते हैं कि एक एक्स वाई जेड नाम का कंपनी है। अब इस कंपनी के शेयर को आप खरीदना चाहते हो और पिछले दस सालों तक इन्वे-, उसमें इन्वेस्ट रहना चाहते हो। मान लेते हैं एक एक्स वाई जेड नाम का कंपनी है, इस कंपनी का शेयर खरीदकर आप दस सालों तक होल्ड करना चाहते हो। तो इस कंपनी के शेयर को खरीदने से पहले, इस कंपनी के बिजनेस में पैसा लगाने से पहले आपको चेक करना है कि ये जो कंपनी जो भी बिजनेस करती है, क्या उस बिजनेस का डिमांड दस सालों तक रहेगा। आप तो इस कंपनी के बिजनेस में दस सालों तक इन्वेस्ट करना चाहते हो फ्यूचर के लिए कि चलो दस सालों तक इन्वेस्ट करूंगा तो फ्यूचर में मैं मल्टीबैगर रिटर्न मुझे मिल जाएगा। लेकिन जिस बिजनेस में आप पैसा लगा रहे हो, क्या वो बिजनेस आने वाले दस सालों में सर्वाइव करेगा कि नहीं, क्या उस बिजनेस में आने वाले दस सालों में स्कोप बाकी है कि नहीं, ये पहले आपको देखना है। ऐसा मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि देखो मेरे भाई, जिस स्पीड से ज़माना चेंज हो रहा है ना, जिस स्पीड से टेक्नोलॉजी चेंज हो रहा है, उतना ही स्पीड से बिजनेस भी चेंज हो रहा है। इसीलिए आज जो बिजनेस मार्केट में सर्वाइव कर रहा है, इसका कोई गारंटी नहीं कि आने वाले दस बीस सालों में वही बिजनेस सर्वाइव करेगा। आज से आप बीस तीस साल पीछे चला जाओ, किसी के घर में बाइक नहीं होता था। आज से आप बीस तीस साल पीछे चला जाओ, किसी के घर में मोबाइल फ़ोन नहीं होता था। लेकिन आज के डेट में हर किसी के घर में बाइक है, मोबाइल फ़ोन है। क्यों है? क्योंकि ज़माना चेंज हुआ, टेक्नोलॉजी चेंज हुआ, बिजनेस चेंज हुआ। उसी तरह आज के डेट में खड़ा होकर आपको चिंता करना है कि जिस बिजनेस के शेयर में मैं पैसा लगा रहा हूँ, क्या वो बिजनेस, क्या वो शेयर आने वाले दस बीस सालों में सर्वाइव करेगा, क्या वो बिजनेस आने वाले भविष्य में टिके रहेगा। अगर आपको लगता है कि हाँ भाई वो बिजनेस आने वाले दस बीस सालों में टिके रहेगा, उस बिजनेस में आने वाले समय में भी स्कोप बाकी है, फिर आप उस कंपनी के शेयर को खरीद सकते हो।
लेकिन अगर आपको लगता है कि जो बिजनेस में मैं पैसा लगा रहा हूँ, हो सकता है आने वाले 10-20 सालों में वो बिजनेस का डिमांड ना रहे, अगर आपको ऐसा लगता है, वहाँ पे आपको चिंता करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो पहला पॉइंट क्या है, कंपनी का फंडामेंटल मैनेजमेंट बाद में आएगा, पहले आपको बिजनेस का स्कोप को देखना है कि क्या वो बिजनेस आने वाले समय में सर्वाइव करेगा कि नहीं। अगर सर्वाइव करेगा ऐसा आपको लगता है तो फिर आप सही रास्ते में हो, समझ गए। उसके बाद आपको ये देखना है कि जिस कंपनी में आप पैसा लगा रहे हो उस कंपनी का जो प्रॉफिट है वो यार ऑन यार बेसिस से ग्रो कर रहा है कि नहीं, ये चीज़ आपको देखना है। यानी कि उस कंपनी का जो प्रॉफिट है वो हर साल बढ़ रहा है कि नहीं, ये चीज़ आपके लिए देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। इसको ऐसे समझो कि मान लीजिए एक ए नाम का कंपनी है और उस ए नाम का कंपनी का फिलहाल एक शेयर का प्राइस हंड्रेड रुपीज़ चल रहा है। ध्यान से समझना, एक ए नाम का कंपनी है और इस कंपनी का फिलहाल एक शेयर का प्राइस हंड्रेड रुपीज़ चल रहा है। अब शेयर का प्राइस हंड्रेड है, शेयर का प्राइस हंड्रेड से टू हंड्रेड यानी कि शेयर का प्राइस डबल तभी होगा जब कंपनी का प्रॉफिट है ना, जब प्रॉफिट डबल हो जाएगा तभी शेयर का प्राइस डबल होगा। शेयर का प्राइस हंड्रेड है ना, हंड्रेड से एक हज़ार यानी कि शेयर का प्राइस दस गुना तभी होगा जब कंपनी का प्रॉफिट दस गुना हो जाएगा। शेयर का प्राइस हंड्रेड है ना, हंड्रेड से दस हज़ार शेयर का प्राइस तभी होगा जब कंपनी का प्रॉफिट सौ गुना हो जाएगा, तब शेयर का प्राइस भी सौ गुना होगा। इससे आपको क्या समझ में आया कि शेयर का प्राइस अगर बढ़ना है तो प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। जैसे जैसे कंपनी का प्रॉफिट बढ़ते जाएगा वैसे वैसे कंपनी का जो शेयर का प्राइस है वो भी बढ़ते जाएगा, और जैसे जैसे शेयर का प्राइस बढ़ते जाएगा वैसे वैसे आपका इन्वेस्ट किया हुआ पैसा भी तो बढ़ते जाएगा। इसीलिए कंपनी का प्रॉफिट देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर किसी कंपनी का प्रॉफिट हर साल डी ग्रोथ में जा रहा है, हर साल ऐसे ऐसे धीरे धीरे नीचे जा रहा है, वहाँ पे आपका पैसा फंस सकता है, ठीक है। तो पहले आपको प्रॉफिट देखना है और सिर्फ प्रॉफिट ही नहीं देखना है, प्रॉफिट के साथ साथ देखना है भैया सेल्स। आपको उस कंपनी का सेल्स को भी देखना है कि उस कंपनी का सेल्स हर साल बढ़ रहा है कि नहीं। अब कुछ लोग ये बोलेगा कि आकाश भाई, किसी भी कंपनी को ग्रो करने के लिए प्रॉफिट ही तो काफ़ी होता है, सेल का इतना क्या महत्व होता है? तो भैया कंपनी को ग्रो करने के लिए ना सेल का बहुत बड़ा महत्व होता है। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए एक बिस्किट बनाने वाली कंपनी है और उस बिस्किट बनाने वाली कंपनी ने 2023 में सेल किया था, मान लेते हैं एक लाख क्वांटिटी बिस्किट। ध्यान से समझना, एक बिस्किट बनाने वाली कंपनी है, उस बिस्किट बनाने वाली कंपनी ने 2023 में सेल किया था एक लाख पैकेट बिस्किट, ठीक है। और इस एक लाख पैकेट बिस्कुट, बिस्किट को सेल करके कंपनी का प्रॉफिट हुआ था, मान लेते हैं एक करोड़ रुपया, एग्जाम्पल है, ठीक है ना। एक लाख पैकेट बिस्किट को सेल करके कंपनी ने प्रॉफिट किया एक करोड़ रुपया 2023 में। उसके बाद 2024 में फिर से कंपनी का रिपोर्ट आया जिसमें कंपनी का सेल तो वही हुआ, एक लाख क्वांटिटी ही कंपनी ने बिस्किट सेल किया, लेकिन कंपनी का जो प्रॉफिट है ना वो पहले एक करोड़ था, इस बार कंपनी का प्रॉफिट हो गया डेढ़ करोड़ रुपया। अब ध्यान से समझना, अब यहाँ पे ध्यान से समझना, 2023 में कंपनी का एक लाख क्वांटिटी ही सेल हुआ था बिस्किट का पैकेट, लेकिन एक लाख क्वांटिटी सेल करके कंपनी का प्रॉफिट हुआ था एक करोड़ रुपया। फिर 2024 में कंपनी ने सेल तो सेम टू सेम किया, एक लाख क्वांटिटी इस बार भी बेचा, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट देखो पिछले साल था एक करोड़, इस साल हो गया डेढ़ करोड़। ये कैसे पॉसिबल है? ये कैसे पॉसिबल है? ये इसीलिए पॉसिबल है क्योंकि कंपनी ने जो बिस्किट का अपना दाम है ना, प्राइस को इंक्रीज कर दिया, इसलिए प्रॉफिट बढ़ गया। पिछले साल जितना प्राइस था एक लाख क्वांटिटी का, इस बार भी एक लाख क्वांटिटी सेल हुआ, लेकिन इस बार बिस्किट का प्राइस कंपनी ने बढ़ा दिया, इसलिए कंपनी का प्रॉफिट बढ़ गया। तो प्रॉफिट बढ़ गया तो पहला वाला पैरामीटर हमारा सही है, लेकिन भैया प्रॉफिट बढ़ने से काम नहीं होता है, कंपनी का सेल भी बढ़ना पड़ेगा। यहाँ पे कंपनी का सेल में इंक्रीज नहीं हुआ है, कंपनी कितना दिन प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ा के सर्वाइव करेगी? अगर सेल नहीं बढ़ रहा है इसका मतलब कंपनी का जो प्रोडक्ट है वो लोगों को पसंद नहीं आ रहा है, ठीक है ना। कंपनी तो आपको प्रॉफिटेबल दिखेगा कि यहाँ पे देखो कि एक करोड़ रुपया 2023 में कमाया, डेढ़ करोड़ रुपया 2024 में कमाया, तो यहाँ पे तो आपको प्रॉफिटेबल दिख रहा है, लेकिन सेल तो नहीं बढ़ रहा है ना। और सेल क्यों नहीं बढ़ रहा है? हो सकता है लोगों को कंपनी का प्रोडक्ट पसंद नहीं आ रहा है, इसलिए सेल नहीं बढ़ रहा है। तो कंपनी कितना दिन अपना प्राइस को बढ़ाते जाएगी और प्रॉफिट को मेंटेन करेगी, ठीक है ना। इसीलिए सेल्स काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है, ठीक है। इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना और अगर आपको वीडियो अब तक अच्छा लग रहा है तो एक प्यारा सा कमेंट कर देना। और हाँ, शेयर बाजार में पैसा लगाने के लिए आपके पास एक अच्छा डीमेट अकाउंट की जरूरत पड़ेगी। तो जिस ब्रोकर को मैं खुद यूज़ करता हूँ उस ब्रोकर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वो हमारा एफिलिएट लिंक है, तो वहाँ से आप बिल्कुल फ्री में अपना डीमेट अकाउंट को खुलवा सकते हो, ठीक है ना। उसके बाद आपको देखना है कि जिस कंपनी के आपको आप शेयर को खरीद रहे हो वो कंपनी आखिर किस टाइप का है। देखो, शेयर बाजार में तीन तरह का कंपनी होता है, एक होता है लार्ज कैप कंपनी, दूसरा होता है मिड कैप कंपनी एंड तीसरा होता है स्मॉल कैप कंपनी, ठीक है ना। लार्ज कैप कंपनी यानी कि बड़ी साइज की कंपनी, मिड कैप कंपनी यानी कि मीडियम साइज की कंपनी, स्मॉल कैप कंपनी यानी कि छोटी कंपनी, ठीक है ना। तो आप कैसे पहचान सकते हो कि वो कंपनी लार्ज है, मिड है या फिर स्मॉल है? ये डेटा को देखकर पहचान सकते हो। अगर किसी कंपनी का मार्केट कैपिटल बीस हजार करोड़ से ज़्यादा है तो वो कंपनी एक बड़ी साइज की कंपनी है। अगर किसी कंपनी का मार्केट कैपिटल पाँच हज़ार करोड़ से बीस हज़ार करोड़ के बीच में है तो वो कंपनी एक मीडियम साइज की कंपनी है। और अगर किसी कंपनी का मार्केट कैपिटल पाँच हज़ार करोड़ से कम है तो वो कंपनी एक छोटी साइज की कंपनी है। और शेयर बाजार में ना जितना छोटी साइज की कंपनी के शेयर को खरीदोगे तो वहाँ पे आपके पैसों पे ग्रोथ तो काफ़ी जल्दी हो सकता है, लेकिन वहाँ पे आपके पैसों पे रिस्क भी काफ़ी ज़्यादा रहेगा। उसी तरह मीडियम वाला कंपनी को खरीदोगे तो ग्रोथ भी मीडियम स्पीड से होगा और आपके पैसों में रिस्क भी मीडियम ही रहेगा। और लार्ज कैप कंपनी के शेयर को खरीदोगे तो भैया ग्रोथ भी स्लोली स्लोली होगा, लेकिन लार्ज कैप में रिस्क भी कम रहता है, ठीक है ना। तो आप कहीं पे पैसा लगा रहे हो, वो पैसा लगाने से पहले आपको जानना जरूरी है कि आप अपने पैसों पे रिस्क कितना ले रहे हो, ठीक है ना। तो ये डेटा जानकर आप पता लगा पाओगे। उसके बाद जिस कंपनी के शेयर को खरीद रहे हो उस कंपनी में डेट कितना है ये जानना जरूरी है। डेट का मतलब होता है कर्ज। देखिए, अगर कोई कंपनी कर्ज ले रही है ना, वो पाप नहीं होता है, लेकिन अगर कोई कंपनी कर्ज लेने के बाद उसको चुका नहीं पा रही है, वो पाप होता है। यानी कि कर्ज लेना पाप नहीं होता है, कर्ज को ना चुका पाना ये पाप होता है। तो जिस कंपनी के शेयर को आप खरीदने वाले हो उस कंपनी में सबसे पहले आपको देखना है कि अगर डेट है तो वो डेट, यानी कि अगर कर्ज है कंपनी में तो वो कर्ज हर साल कम होना चाहिए, कमते रहना चाहिए वो कर्ज। अगर हर साल उस कंपनी का जो कर्ज है वो बढ़ते ही जा रहा है तो भैया कंपनी के लिए वो गलत संकेत हो सकता है। अगर कर्ज कंपनी में बढ़ते जाएगा ना तो चाहे कंपनी कितना भी प्रॉफिट कर ले, सारा प्रॉफिट कंपनी का इंटरेस्ट चुकाने में ही चला जाएगा, ठीक है ना। तो इसीलिए कर्ज काफ़ी ज़रूरी है। देखो, बिजनेस करना है, बिजनेस को ग्रो करना है, बिजनेस को फैलाना है तो कर्ज तो लेना ही पड़ेगा, लेकिन कर्ज का सही इस्तेमाल कर रही है कि नहीं कंपनी वो देखना है, और कर्ज लिया कंपनी उस कर्ज को कम कर रही है कि नहीं ये देखना जरूरी होता है। समझ गए बात। और हाँ भैया, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, Akash Prasad 03 आईडी का नाम है, तो एक मिनट भी नहीं लगेगा, जाके फॉलो करके आओ, ठीक है। नेक्स्ट आपको देखना है कि भैया R O E ratio, R O E ratio का मतलब ये होता है रिटर्न ऑन इक्विटी रेशियो। यानी कि अगर कोई कंपनी Share market में लिस्ट होती है ना, तो कंपनी Share market में कैसे लिस्ट होती है? कंपनी अपना इक्विटी को बेचकर, यानी कि कंपनी जो शेयर होता है ना, वो शेयर को बेचकर ही Share market में लिस्ट होती है। तो ये जो शेयर है ना, इसी शेयर को बोला जाता है इक्विटी। इक्विटी शेयर एक ही चीज होता है। तो कंपनी ने जो अपना शेयर को मार्केट में बेचा, इस शेयर को बेचकर कंपनी कितना कितना परसेंट प्रॉफिट कमा कर दे रही है, उसी को बोला जाता है आरओई रेशियो। नहीं समझे बात? देखो, कोई भी कंपनी शेयर बाजार में अपना हिस्सा को बेचकर लिस्ट होती है, तो जिस हिस्सा को कंपनी ने बेचा उस हिस्से के ऊपर कंपनी कितना प्रॉफिट कमा कर दे रही है, उसी को बोला जाता है आरओई रेशियो, ठीक है ना। और ये जो आरओई रेशियो है ये मिनिमम 15% से हर साल ग्रो करते रहना चाहिए, तो वो कंपनी के लिए अच्छा होता है। अगर 15% से कम आरओई रेशियो है तो वहां पे आपको थोड़ा सोचना चाहिए। अगर 15% से कम है तो आपको सोचना चाहिए कि कंपनी अपने इक्विटी के ऊपर उतना ज़्यादा रिटर्न कमा कर नहीं दे पा रही है। उसी तरह एक होता है आरओसीई रेशियो, एक इसको बोला जाता है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। इसका मतलब ये होता है कि देखो, कंपनी अपना शेयर बेचकर पैसा उठाती है मार्केट से, और कंपनी लोन लेकर भी पैसा उठाती है। दो तरह से कंपनी मार्केट से पैसा उठाती है, एक शेयर को बेचकर, एक लोन को बेचकर, ठीक है। तो कंपनी अपना शेयर को और लोन लेकर दोनों पैसों से, दोनों पैसों में कितना परसेंट रिटर्न कमा कर दे रही है, उसी को बोला जाता है आरओसीई रेशियो। नहीं समझे बात? यानी कि कंपनी ने जो शेयर बेचा और कंपनी जो मार्केट से लोन लिया है, बैंक वगैरह से लोन लिया है, ये दोनों पैसों के ऊपर कितना परसेंट रिटर्न कमा कर दे रही है, उसी को बोला जाता है आरओसीई रेशियो। और ये रेशियो भी हर साल 15% से मिनिमम ग्रो करते रहना चाहिए।
समझ गए ना? आर आर ओ ई रेशियो भी पंद्रह परसेंट से हर साल ग्रो करते रहना चाहिए और आर ओ सी रेशियो भी पंद्रह परसेंट से हर साल ग्रो करते रहना चाहिए। अब ये पंद्रह कोई फिक्स नहीं है भाई, मेरा कोई फॉर्मूला नहीं है। ऐसा माना जाता है कि पंद्रह परसेंट से अगर ज़्यादा है प्रॉफिट कमा कर दे रही है तो वो अच्छा माना जाता है, ठीक है ना। तो ये हो गया R O C E ratio. Next है पी ई रेशियो। ये रेशियो भी काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है। इसका फुल फॉर्म होता है price to earning ratio. PE ratio का मतलब ये होता है कि मान लीजिए एक ए नाम का कंपनी है और उस कंपनी का पीई रेशियो मान लेते हैं थर्टी है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इस कंपनी से आपको एक रुपया कमाने के लिए तीस रुपया दाव पे लगाना पड़ेगा। उसी तरह मान लीजिए एक कंपनी है, एक बी नाम का कंपनी है, जिस कंपनी का पीई रेशियो है हंड्रेड, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये बी नाम का कंपनी से आपको एक रुपया कमाने के लिए सौ रुपया दाव पे लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इससे आपको क्या समझ में आया कि भैया किसी भी कंपनी का जो पी रेशियो है वो जितना कम उतना अच्छा, ठीक है ना। तो इसको पी रेशियो कितना होना चाहिए इसका तो कोई फिक्स डेफिनेशन नहीं है, लेकिन फिर भी अगर किसी कंपनी का पी रेशियो 20 या 30 से कम है तो उसको अच्छा माना जाता है। 20-30 का पी अच्छा माना जाता है। फिर से बता रहा हूँ, ऐसा कोई फिक्स रूल नहीं है, ठीक है ना। लेकिन एक और चीज आपको समझना पड़ेगा कि पी रेशियो कम होना तो अच्छा है, लेकिन हद से ज्यादा कम, अगर किसी कंपनी का पी रेशियो एक है, दो है, तो वो भी गलत चीज होता है। अगर एकदम ही कम है पी रेशियो, दस से नीचे है, तो वो भी गलत चीज होता है। अगर किसी कंपनी का पी रेशियो एकदम कम है तो इससे आपको ये समझना पड़ेगा कि उस कंपनी में शायद फ्यूचर में ग्रोथ करने के लिए कोई स्कोप ही नहीं बचा है, ठीक है ना। मार्केट को नहीं लग रहा है कि वो कंपनी आने वाले समय में अच्छा करेगा, इसलिए मार्केट उसको वैल्यूएशन नहीं दे रहा है, ठीक है। तो पी रेशियो एकदम कम होना भी एकदम गलत चीज होता है। मोटा मोटी 20, 30, 40 का पी रेशियो अच्छा मान सकते हो, ठीक है। और पी रेशियो को इंडस्ट्री पी के साथ भी कंपेयर किया जाता है। अब वो मैं यहाँ पे नहीं बता सकता, वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। उसके लिए आपको हमारा Fundamental Analysis का फ्री वाला कोर्स को देखना पड़ेगा। उस फ्री कोर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, या फिर बाद में उस वीडियो को देख सकते हो, ठीक है। तो नेक्स्ट आपको पीई रेशियो भी चेक करना पड़ता है। उसके बाद आपको देखना है फ्री कैश फ्लो, यानी कि कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो कितना है, कंपनी के पास कैश पैसा कितना है, वो भी देखना पड़ेगा, ठीक है। तो जो हमारा फ्री कोर्स को देखोगे ना तो आपको ये चेक करना भी पता चल जाएगा कि फ्री कैश फ्लो आखिर कैसे चेक किया जाता है, ठीक है। तो कंपनी के पास कैश होना चाहिए ताकि कंपनी में कभी कुछ गड़बड़ हो गया तो वो कैश के वजह से कंपनी उस गड़बड़ को ठीक कर पाए, इसीलिए फ्री कैश फ्लो होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आपको चेक करना है कि शेयर होल्डिंग पैटर्न, ये काफ़ी ज़्यादा जरूरी होता है। देखो शेयर बाजार में ना कोई भी कंपनी के शेयर को तीन ही लोग खरीद सकता है। सबसे पहला है जिसको बोला जाता है प्रमोटर, यानी कि कंपनी का जो ओनर है उसको प्रमोटर बोला जाता है। दूसरा, शेयर बाजार में कोई भी शेयर को एफ I S और डी I S खरीद सकता है, ठीक है, जिसको एक्सपर्ट भी आप बोल सकते हो। तीसरा, शेयर बाजार में कोई भी कंपनी के शेयर को रिटेलर्स खरीद सकता है, जिसको पब्लिक बोला जाता है, ठीक है ना। यानी कि शेयर बाजार को यही कुछ लोग शेयर को खरीदता है। पहला प्रमोटर यानी कि कंपनी का खुद का ओनर, दूसरा F I S D I S.
इनको एक्सपर्ट भी बोला जाता है। तीसरा रिटेलर्स यानी कि पब्लिक, मेरे जैसे आपके जैसे पब्लिक, ठीक है। ये तीन ही लोग शेयर बाजार में कोई भी कंपनी के शेयर को खरीदता है। तो आपको कोई भी शेयर को खरीदने से पहले शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखना है कि प्रोमोटर के पास मिनिमम 50% का स्टेक है कि नहीं, यानी कि प्रोमोटर के पास कंपनी का 50% शेयर है कि नहीं, ये आपको देखना है। और F I S D I S के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग रहना पड़ेगा। अगर आप किसी कंपनी के शेयर में देख रहे हो कि पब्लिक का हिस्सेदारी काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि रिटेलर्स की हिस्सेदारी काफ़ी ज़्यादा है और promoter F I S D I S की हिस्सेदारी काफ़ी ज़्यादा कम है, तो वो एक गलत संकेत हो सकता है। इसीलिए शेयर होल्डिंग पैटर्न में जाना है और देखना है promoter F I S D S के पास ज़्यादा से ज़्यादा होल्डिंग है कि नहीं, ठीक है ना। अगर मैक्सिमम होल्डिंग कंपनी का शेयर का 60-70% होल्डिंग ये तीन लोगों के पास है, promoter F I S D I S के पास है, मतलब मोटा मोटी 70% होल्डिंग ये तीन लोगों के पास है, तो वो कंपनी को आप अच्छा मान सकते हो, ठीक है ना। लेकिन ये जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है ये इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री डिपेंड करता है। बैंकिंग सेक्टर में चले जाओगे तो भैया बैंकिंग सेक्टर में प्रोमोटर के होल्डिंग ना के बराबर होता है। तो कुछ कुछ इंडस्ट्री ऐसा है जहां पर प्रोमोटर होल्डिंग का कोई रोल नहीं है, ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको देखना पड़ेगा, राइट। लेकिन मैक्सिमम जो सेक्टर है उसमें प्रोमोटर होल्डिंग का काफी ज्यादा रोल है। उसमें आपको देखना है promoter F I S D S का होल्डिंग 70% से ज्यादा है कि नहीं। पब्लिक का होल्डिंग कम होना चाहिए, पब्लिक का होल्डिंग जितना ज्यादा होगा उतना गलत संकेत होता, होता है, ठीक है ना। तो इस वीडियो का समरी क्या है, इस वीडियो से हमने क्या क्या सीखा। सबसे पहले हमने सीखा कि भैया बिजनेस का स्कोप को देखना है कि कोई भी कंपनी का शेयर को खरीदने से पहले वो कंपनी का बिजनेस का स्कोप को देखना है कि फ्यूचर में वो कंपनी ग्रो कर सकती है कि नहीं, उसमें कितना स्कोप है वो देखना है। उसके बाद कंपनी का प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं वो देखना है, लेकिन सिर्फ प्रॉफिट को नहीं देखना है, या सेल्स को भी देखना है कि सेल भी बढ़ रहा है कि नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं कि कंपनी अपना प्रोडक्ट का प्राइस को बढ़ाकर प्रॉफिट बढ़ा रही है, ठीक है ना। तो प्रॉफिट के साथ साथ सेल भी देखना है। मार्केट कैप को देखना है कि कंपनी की साइज कितना बड़ा है, ठीक है। डेट को देखना है कि कंपनी का जो कर्ज है वो लगातार कम हो रहा है कि नहीं, वो भी देखना है। आर ओ ई रेशियो को देखना है कि कंपनी अपना शेयर के ऊपर कितना परसेंट रिटर्न कमा कर दे रही है। आर ओ सी रेशियो को देखना है कि कंपनी अपना शेयर को, शेयर के ऊपर और कंपनी ने जितना लोन लिया है दोनों पैसे के ऊपर कितना रिटर्न कमा कर दे रही है, उसको भी देखना है। उसके बाद पी रेशियो को देखना है कि पी रेशियो कम है कि नहीं, ज़्यादा कम भी सही नहीं होता है, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। पी रेशियो को देखना है, कंपनी के पास फ्री कैश फ्लो कितना है वो भी देखना है, and finally share holding pattern को देखना है। जब ये कुछ चीज़ें आप चेक, चेक कर लोगे उसके बाद आपको मोटा मोटी 10 में से 8 चीज़ पॉजिटिव लगे तब उस कंपनी के शेयर को खरीदने के लिए आप विचार कर सकते हो, ठीक है ना। हर चीज़ सही रहेगा हर कंपनी में ऐसा जरूरी नहीं, लेकिन 10 में से 8 भी चीज़ अगर आपको सही लगे, पॉजिटिव रहे, तो आपके जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे सलाह लेने के बाद ही शेयर बाजार में पैसा लगा सकते हो, ठीक है ना। और शेयर बाजार में पैसा लगाना काफ़ी ज़्यादा जोखिमों के अधीन है, इसीलिए निवेश करने से पहले अपने तरफ से स्टडी जरूर कर लेना। और एक बात, Share market को फ्री में सीखना चाहते हो क्या? आखिर ये Share market होता क्या है, इसको अगर आपको फ्री में सीखना है, बेसिक से लेकर एडवांस तक सीखना है, तो भैया यहाँ पे क्लिक करके इस वीडियो को कंप्लीट देख लो।
20 मिनट का वीडियो है, 20 मिनट में समझ जाओगे कि आखिर Share market होता क्या है। और हाँ, डीमेट अकाउंट अगर आपके पास नहीं है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा, कुछ सीखने को मिला कि नहीं, नीचे कॉमेंट करके बता देना। Thank you so much.